दोस्तों नमस्कार, the facts monster YouTube channel में आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम आपको दुनिया के नए नए रोचक तथ्यों की जानकारी देते हैं। इस वीडियो में हम आपको देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी से जुड़ी कुछ रोचक बातें बताने जा रहे हैं जो शायद आपने नहीं सुनी होंगी। तो आइए जानते हैं। मोदी जी का जन्म 17 सितंबर 1950 को बॉम्बे शहर के वार्डनगर में हुआ था। बॉम्बे पहले भारत का एक राज्य था, लेकिन 1 मई 1960 को इस शहर को गुजरात और महाराष्ट्र दो शहरों में बदल दिया गया। इसलिए मोदी जी का जन्म स्थान गुजरात माना जाता है। नरेंद्र मोदी सिर्फ 8 साल की उम्र में आरएसएस से जुड़ गए थे। नरेंद्र मोदी के ट्विटर को 4.85 करोड़ लोग फॉलो करते हैं। विश्व के राजनेताओं में ट्विटर पर फॉलोअर्स की दृष्टि में प्रधानमंत्री मोदी तीसरे नंबर पर हैं, जबकि पहले नंबर पर अमेरिका के डोनाल्ड ट्रंप हैं। डिस्कवरी चैनल के एक लोकप्रिय कार्यक्रम मैन वर्सेस वाइल्ड में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बियर ग्रिल्स ने एक एपिसोड किया था। नरेंद्र मोदी के पिता की रेलवे स्टेशन पर चाय की दुकान थी। अपने घर की आर्थिक व्यवस्था को चलाने के लिए नरेंद्र मोदी पढ़ाई के साथ-साथ रेलवे स्टेशन में अपने पिता के साथ चाय भी बेचा करते थे। नरेंद्र मोदी बचपन में अभिनय, वाद विवाद, नाटकों में भाग लेते रहते थे और स्कूल में पुरस्कार भी जीतते थे। मोदी जी स्कूली पढ़ाई के बाद सन्यासी बनने के लिए घर से भाग गए थे। इस दौरान मोदी ने पश्चिम बंगाल के रामकृष्ण आश्रम समेत कई जगहों पर भ्रमण किया। कई महीनों तक साधुओं के साथ हिमालय में रहे। जब वे दो साल बाद हिमालय से लौटे तो उन्होंने सन्यासी जीवन को त्यागने का फैसला किया। अहमदाबाद संघ मुख्यालय में रहकर मोदी जी ने वहां साफ सफाई, चाय बनाने और बुजुर्गों नेताओं के कपड़े धोने जैसे कई काम किए। नरेंद्र मोदी कोई भी नया काम शुरू करने से पहले अपनी मां का आशीर्वाद लेते हैं। चुनाव में जीत के बाद उन्होंने मां के पास जाकर आशीर्वाद लिया था। 1975 में आपातकाल के दौरान उन्होंने सरदार का रूप धारण किया और ढाई साल तक पुलिस को चकमा देते रहे। मोदी जी ने गुजराती भाषा में हिंदुत्व से संबंधित कई लेख भी लिखे हैं। मोदी जी महान विचारक और युवा दार्शनिक संत स्वामी विवेकानंद से काफ़ी प्रभावित हैं। उन्होंने गुजरात में विवेकानंद युवा विकास यात्रा निकाली थी।
लाल कृष्ण आडवाणी नरेंद्र मोदी के राजनीतिक गुरु माने जाते हैं। 1990 के दशक में नरेंद्र मोदी ने आडवाणी की सोमनाथ से लेकर अयोध्या तक की रथ यात्रा में बड़ी भूमिका निभाई थी। नरेंद्र मोदी स्वभाव से आशावादी हैं। एक भाषण के दौरान उन्होंने कहा था कि लोग आधा गिलास पानी भरा हुआ देखते हैं, लेकिन मुझे आधा गिलास पानी और आधा हवा भरा हुआ दिखाई देता है। नरेंद्र मोदी ने गुजरात के मुख्यमंत्री रहते हुए कई देशों की यात्रा भी की थी, जिनमें चीन प्रमुख है। उन्होंने चीन के विकास को बहुत करीब से देखा है। गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने वाइब्रेंट गुजरात शिखर सम्मेलन का आयोजन किया और निवेश के लिए देश विदेश से उद्योगपतियों को आकर्षित किया। पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए उन्होंने बॉलीवुड के मेगा स्टार अमिताभ बच्चन को गुजरात का ब्रांड एम्बेसडर बनाया। अमिताभ बच्चन ने इसके लिए एक भी पैसा नहीं लिया। बंगाल के सिंगूर में टाटा के नैनो कार संयंत्र के विरोध के बाद नरेंद्र मोदी ने टाटा को एक संदेश भेजा, जिसमें उन्हें गुजरात संयंत्र स्थापित करने के लिए आमंत्रित किया गया। गुजरात में आपका स्वागत है। वर्ष 2005 में गुजरात दंगों के दाग के कारण मोदी जी को अमेरिका द्वारा वीजा से वंचित कर दिया गया था। नरेंद्र मोदी सोशल मीडिया पर भी काफ़ी एक्टिव रहते हैं। ट्विटर और फेसबुक पर उनके फॉलोअर्स की संख्या लाखों में है। लोकसभा चुनाव 2014 में भी नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया का खूब इस्तेमाल किया था। उन्होंने सेंटर फॉर अकाउंटेबल गवर्नेंस नाम की एक प्रचार समिति बनाई, जिसके हाथ में पूरे अभियान की कमान थी। नरेंद्र मोदी आज भी अपनी बहनों और भाइयों से अलग रहते हैं। मोदी जी समय के बहुत पाबंद हैं। वे प्रतिदिन सिर्फ चार घंटे ही आराम करते हैं। Narendra Modi luxury brand Maybach का चश्मा पहनते हैं, जिसकी कीमत एक दशमलव चार दो लाख रुपए है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोंट ब्लैंक नाम की कंपनी का पेन प्रयोग करते हैं, जिसकी कीमत एक लाख तीस हजार रुपये है। नरेंद्र मोदी मोआडो नाम की कंपनी की घड़ी पहनते हैं। इस घड़ी की कीमत एक लाख नब्बे हजार रुपये है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में नरेंद्र मोदी को बीजेपी पार्टी का महासचिव बनाया गया। इस पद पर वह अक्टूबर 2001 तक रहे, लेकिन 2001 में केशुभाई पटेल को मुख्यमंत्री पद से हटाने के बाद मोदी जी को गुजरात की कमान सौंपी गई।
नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भाजपा ने 30 साल बाद पहली बार पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई और 26 मई 2014 को नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री पद की शपथ ली थी। नरेंद्र मोदी शुद्ध शाकाहारी हैं। उन्होंने अपने अब तक के जीवन काल में कभी मांस, सिगरेट, शराब आदि को नहीं छुआ है। नरेंद्र मोदी राजनेता के साथ साथ कवि और लेखक भी हैं। नरेंद्र मोदी बच्चों से बहुत अधिक लगाव रखते हैं। उन्होंने छात्रों के लिए एग्ज़ाम वॉरियर्स नाम की एक किताब लिखी है। पीएम बनने के कुछ महीनों बाद ही नरेंद्र मोदी ने अपने एक सूट की नीलामी की थी, जो करीब चार करोड़ इकतीस लाख रुपए में बिका था। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आज की जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इसी तरह हम आपको रेगुलर नई नई जानकारी से अवगत कराते रहेंगे। अतः आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।